हेलो एवरीवन, मेरे यूट्यूब चैनल Tadka Point पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बिल्कुल यूनिक रेसिपी, जिसे मैंने बनाया है धनिए के डंठल से। धनिया छांटने के बाद मैंने डंठल को देखा तो ये भी बिल्कुल फ्रेश थे। मैंने सोचा इनसे कुछ रेसिपी बनाई जाए, इसीलिए मैंने ये सूप बनाने का सोचा। मैंने धनिया के साथ पालक को ऐड किया है। पालक भी मेरा बिल्कुल फ्रेश है। पालक की फ्रेश पत्तियों को, छोटी-छोटी पत्तियों को ही मैंने सूप के लिए लिया है। इसके लिए मैंने तीन कली लहसुन, थोड़ा सा अदरक और एक टमाटर को चॉप कर लिया है। कढ़ाई में मैंने एक चम्मच घी डाल दिया है और मैं धनिया के डंठल और पालक को उसमें डालकर थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी। मैं इसमें पानी नहीं डालूँगी। जैसे ही मैंने कढ़ाई में धनिया के डंठल को डाला है, पूरा किचन धनिया की खुशबू से ही महक रहा है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। पालक का तो नामो निशान ही नहीं लग रहा है। चॉप टमाटर इसमें डालने के बाद कुछ देर के लिए इसे फ्राई करेंगे। टमाटर के सॉफ्ट होने पर हम गैस को बंद कर देंगे। थोड़ा सा इसे ठंडा होने देंगे और फिर मिक्सी के जार में डालकर इसे महीन पीस लेंगे। हमें बिल्कुल बारीक पेस्ट बनाना है। बिल्कुल सॉफ्ट सा पेस्ट बनकर तैयार हुआ है। इसे हम छन्नी से छान लेंगे, जिससे जो मोटे लंप है या डंठल के अंदर जो धागे रह गए हैं वो सारे के सारे छन्नी में ही रह जाएँगे और हमें बिल्कुल स्मूथ पेस्ट मिलेगा। आप देख रहे हैं डंठल के जो धागे हैं वो ऊपर ही रह गए हैं और नीचे हमारा बिल्कुल सॉफ्ट पेस्ट बनकर तैयार हुआ है। गैस का फ्लेम ऑन कर कढ़ाई को उस पर चढ़ा दें और उसमें बाकी के स्पाइसेस ऐड कर दें। Black salt, black pepper, salt, थोड़ी सी हल्दी। एक उबाल आने पर आप इसमें फ्रेश क्रीम मिला दें। फ्रेश क्रीम ना हो तो आप मलाई भी डाल सकते हैं, मैंने मलाई ही डाली है। मलाई को थोड़ा फेंट लें। कंसिस्टेंसी थोड़ी स्मूथ करने के लिए मैंने इसमें वन फोर्थ स्पून कॉर्न स्टार्च डाला है। इसे पानी में घोलकर सूप में डाल दें और एक मिनट के लिए ही पकाएं। सूप हमारा रेडी है। सूप बिल्कुल तैयार है। इसे गरम-गरम ही सर्व करें। धनिया डंठल से बनी ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं और अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।
फ्रेश क्रीम से ही सूप को गार्निश करें। मेरे बच्चों को धनिया से बना ये सूप बहुत ही पसंद आया। उम्मीद है आपको भी बहुत पसंद आएगा। सबसे ज़्यादा इसकी खुशबू, पूरा ही किचन इस खुशबू से महक रहा है और फटाफट से खाने का मन कर रहा है। सूप बहुत ही टेस्टी बना है। आप अगर पालक इसमें ना मिलाना चाहें तो बाकी की वेजिटेबल्स भी मिला सकते हैं। बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर के साथ ये सूप बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हुआ है। मिलते हैं नेक्स्ट।